हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चिराग और आप देख रहे हैं dj guru Chirag YouTube channel.
तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि polyfil क्या होता है। दोस्तों polyfil क्या होता है, क्यों होता है और कहाँ काम आता है। दोस्तों पहले मैं आपको ये समझाता हूँ कि polyfil होता क्या है। तो फ्रेंड्स polyfil स्पीकर के जो इंक्लोजर्स होते हैं उनके अंदर जो आप कॉटन देखते हो यानी कि नकली रुई जो भरी जाती है उसको बोलते हैं polyfil. और polyfil का काम क्या होता है, ये कैसे काम करता है, क्या इससे सच में बेस इंक्रीज़ होती है या फिर ये किसी और काम आता है, वो सारा आज इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को अपन शुरू तो कर ही लेंगे, लेकिन आप चैनल पर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आती है तो, नहीं आती तो डिसलाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर से कर दीजिएगा ताकि मुझे भी पता चले कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनानी है, उस टॉपिक पर कमेंट ज़रूर से कर देना। दोस्तों मेरा नाम है चिराग, आप देख रहे हैं dj guru Chirag YouTube channel. तो आज की वीडियो को अपन शुरू कर लेते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो दोस्तों polyfil जो होता है वो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि कहाँ कहाँ आता है। polyfil एक तरीके से आपको मैं अंदाज़ लगवाता हूँ कि जो आपके टेडी बियर हो गए, जो आपकी रुई वाले कुशन्स हो गए, यानी कि जो तकिए आते हैं जिनके अंदर नकली रुई आती है, प्लास्टिक वाली, जो असली रुई होती है वो नहीं, प्लास्टिक की जो रुई आती है वो हो गई, और साथ में जैकेट्स जो आते हैं आपके सर्दियों के जो जैकेट आते हैं पहनने के वो हो गए, उनके अंदर आपको polyfil देखने को मिलता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं स्पीकर के बारे में कि स्पीकर के इनक्लोज़र के अंदर polyfil क्यों डालते हैं। दोस्तों पहले तो मैं आपको समझाता हूँ कि स्पीकर के इनक्लोज़र में polyfil डालना ज़रूरी होता है अगर आपको एक अच्छी क्वांटिटी और एक अच्छी क्वालिटी की वॉइस चाहिए तो। अगर आप चाहते हैं कि हाँ बज रहा है ठीक है तो तो कोई बात नहीं, लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं, अगर आपने स्पीकर पे पैसा खर्च किया है, बॉक्स पे पैसा खर्च किया है, तो आप थोड़ा सा पैसा polyfil पे भी लगा सकते हो। तो दोस्तों polyfil पे क्यों लगाना है पैसा वो भी मैं आपको आज वीडियो में बताऊंगा, क्या जो रीज़न होता है वो मैं आपको अब समझाता हूँ एक एक करके। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि आपने एक speaker box का इंक्लोज़र तैयार किया जो आपकी साइज़ के मुकाबले थोड़ा सा छोटा बन गया। अब स्पीकर तो आपका उतना ही है, यानी कि उसको एयर का तो उतना ही ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन इंक्लोज़र छोटा बन गया तो वहाँ पे कहीं ना कहीं आपका इम्पीडेंस कम होएगा, यानी कि स्पीकर की क्वालिटी में हल्का फ़र्क आएगा। वो फ़र्क कैसे आएगा? जब स्पीकर बजेगा तो वो हवा को अंदर बाहर फेंकेगा, हवा अंदर बाहर जाएगी तो वो दोस्तों दीवार पे टकरा कर ही जाएगी, यानी कि जो speaker box की दीवार होगी उस पर वो टकरा कर ही बाहर जाएगी। और अगर वो दीवार पे हवा टकराती है, यानी कि जो वॉइस दीवार पे टकराती है, तो उसमें एक डिस्टॉर्शन आता है। ये बात आप भी समझते हैं, अगर आप प्लाई, केवल पाई प्लाई को आपने लगा रखा है और अगर आपकी वॉइस उससे टकराती है तो आवाज़ में डिस्टॉर्शन आता है, यानी कि कुछ अलग वॉइस क्रिएट होती है जो कि आपकी आवाज़ यानी कि साउंड की परफॉर्मेंस को बिगाड़ती है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। और अगर उस जगह पे आप polyfil को ऐड करते हो, यानी कि आपका जो ये नकली रुई है इस नकली रुई को आप, आप स्पीकर की दीवारों पर जोड़ देते हो तो दोस्तों आपका वो डिस्टॉर्शन ख़त्म हो जाएगा। पहली बात तो ये, यानी कि जब वो वॉइस उस पर टकराएगी दीवार पे तो दोस्तों वो इधर उधर नहीं फैलेगी, यानी कि एक बार टकरा के वो दूसरी साइड को नहीं मुड़ेगी, वो वहीं पे ख़त्म हो जाएगी। जैसे ही वहाँ पर टकराएगी तो वो polyfil की वजह से वो दीवार के आसपास फैल जाएगी, ना कि उससे टकरा के किसी और साइड में रन करेगी। वो polyfil पर टकरा के मतलब चारों तरफ फैल जाएगी। तो उससे ये होगा कि आपको जो एक परफेक्ट साउंड क्वालिटी मिलेगी। तो दोस्तों जो प्रोफेशनल्स है उनको तो पता है और वो हर जगह पे ये polyfil डाल के देते ही देते हैं, चाहे छोटा बॉक्स हो गया, चाहे subwoofer हो गया, चाहे बड़ा एनक्लोजर हो गया, कितना भी बड़ा हो या छोटा हो, वो थोड़ा polyfil तो अंदर डालते ही है। तो दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि यार बड़े का तो मान सकते हैं कि हाँ चलो बड़े में तो ज़रूरत पड़ती होगी, छोटे में क्या ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि इंक्लोज़र भी परफेक्ट साइज़ का बनाया है, ठीक है।
तो फिर क्या ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि छोटे इनक्लोज़र में आप सोचोगे यार इसमें अब क्या ज़रूरत पड़ेगी, polyfil क्यों डालें अंदर। तो पहला रीज़न तो मैंने आपको समझाया डिस्टॉर्शन का है, यानी कि आपकी जो वॉइस है वो चारों तरफ नहीं घूमेगी, वो एक जगह जाके और परफेक्टली जो इंक्लोज़र डिज़ाइन है उस इंक्लोज़र के हिसाब से ही वो उसमें मतलब परफॉर्म करेगी, ना कि इधर उधर फैलेगी या फिर आवाज़ में डिस्टॉर्शन क्रिएट करेगी। पहला रीज़न तो ये हो गया। और दूसरा रीज़न ये है जो थोड़ा सा टिपिकल है, इसको आपको समझना पड़ेगा। दोस्तों इनक्लोज़र जो होता है उसको जितना मतलब ज़्यादा एयर का स्पेस मिलता है वो उतना अच्छे से बजता है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब अब ये तो नहीं हुआ कि अपन छः इंच के स्पीकर के लिए मतलब एक कमरे जितना बड़ा इनक्लोज़र बना दे, ऐसा तो नहीं हो पाएगा। इंक्लोज़र तो छोटा ही बनेगा, लेकिन फिर भी उसके अंदर अपन ऐसा कुछ करें जिससे कि थोड़ा एयर का उसको और ज़्यादा मतलब फ़ायदा मिले, यानी कि जो स्पीकर का जो मतलब कौन होता है वो जब ऊपर नीचे होगा तो उसको काफ़ी थोड़ी ज़्यादा जगह मिले, वो कैसे होगा, उसके लिए polyfil ही काम करता है। अब वो रीज़न आप समझना, जैसे इन अंदर की तरफ एयर जाएगी इनक्लोज़र में, वो एयर जाएगी सीधा स्पीकर पे, स्पीकर उसको पीछे की तरफ फेंकेगा तो वो एयर बट जाएगी उस polyfil के अंदर। अब वो polyfil है यानी कि प्लास्टिक की रुई है, उसके अंदर वो रुई में वो हवा फैल जाएगी। अब वो फैली और स्पीकर ने उसको पीछे की तरफ धक्का दिया। अब जब वापस मतलब स्पीकर का कोन ऊपर की तरफ उठेगा, ठीक है, तो उसको और ज़्यादा हवा चाहिए, तो वो जो हवा होगी वो चारों तरफ polyfil के अंदर जो दबी हुई हवा है वो, और जो बॉक्स की हवा है वो, यानी कि दो टाइप्स हो गए, दोनों हवा एक साथ खींचेगा वो ऊपर की तरफ। तो दोस्तों स्पीकर को और ज़्यादा एयर मिलेगी उसको पंप करने के लिए, तो उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आएगी, यानी कि स्पीकर जो होगा वो ज़्यादा ऊपर नीचे हो पाएगा और ज़्यादा अच्छी फ्रीक्वेंसीज को प्ले कर सकेगा। इसलिए ज़रूरत होती है एक्स्ट्रा polyfil को ऐड करने की। तो दोस्तों अगर आपके भी पास छोटा मोटा स्पीकर है या बॉक्स है तो उसमें आपको मैं रिकमेंड करूँगा, आपके घर पे अगर छोटा मोटा कोई टेडी बियर वगैरह है जो कि पुराना हो गया और मतलब ऐसा है कि फट चुका है, तो उसमें से थोड़ा सा polyfil निकाल के उस बॉक्स के अंदर अच्छे से उसके बॉर्डर्स पर लगा के और फिर एक बार आप उसकी परफॉर्मेंस सुनना, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। तो दोस्तों मेन कारण ये थे, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। पहला कारण ये कि स्पीकर का जो आवाज़ होता है वो उसके बॉर्डर्स पे लगता है, यानी कि स्पीकर की दीवार पे लगता है, और अगर उसकी दीवार अच्छे से पॉलिश्ड और अच्छे से वेल फिनिश नहीं है तो वो डिस्टॉर्शन क्रिएट करेगा और उस डिस्टॉर्शन को मिटाने के लिए उस पर अपन polyfil ऐड करते हैं।
और दूसरा कारण दूसरा कारण मैंने आपको समझाया कि अगर इनक्लोज़र के अंदर जगह कम है और आप चाहते हैं कि उसके अंदर अच्छे से एयर का फ्लो भी बने और स्पीकर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बज सके, तो आप polyfil लगाइए, वो उस एयर को थोड़ा और अंदर एब्जॉर्ब करेगा, यानी कि जितनी उसकी लिमिट है उससे थोड़ी सी ज़्यादा एयर और एब्जॉर्ब करेगा और उसको जो है स्पीकर को काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देने को मिलेगा। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप पूरा डब्बा ही polyfil से भर दें, लेकिन थोड़ा बहुत इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। चैनल पर नहीं है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अब तक कर लीजिए, और पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक कर दीजिए और कारण नीचे कमेंट में डाल दीजिए कि क्यों पसंद नहीं आई है। और अगर आप आपकी कोई राय है वो देना चाहते हैं तो भी कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपना टेलीग्राम का ग्रुप भी है, वहाँ पे भी आके आप ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे भी इन्हीं टॉपिक के ऊपर डिस्कशंस चलता है। और दोस्तों मिलता हूँ ऐसी ही किसी दूसरी वीडियो के अंदर जो कि काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। तो दोस्तों उस वीडियो को देखने के लिए और उसका इंतज़ार करने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलता हूँ ऐसी किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए देखते रहिए dj guru Chirag YouTube channel. और दोस्तों अब मैं फाइनली आपसे विदा लेता हूँ, मिलूंगा किसी ऐसी ही दूसरी वीडियो के अंदर।